Christmas, Horror Story, The Legend of Krampus Christmas का तेवहार, Christian culture में बहुत special माना जाता है Christmas को दुनिया भर में celebrate भी किया जाता है Christmas से जुड़ा एक tradition ये है कि जो बच्चे पूरे साल अपने best behavior में रहते हैं Santa Claus उन्हें Christmas Eve के दिन उनके मन पसंद gifts देते हैं वो रात में चुपचाप आकर, Christmas tree के नीचे बच्चों के लिए gifts रखते हैं और बच्चे सुबह उठते ही उन gifts को देखकर बहुत खुश हो जाते हैं पर उन बच्चों का क्या जो अपने best behavior में नहीं रहते ये कहानी Sam की है ग्यारा साल का Sam Canada की सिटी टोरॉंटो में रहता था Sam बच्चपन से ही हर चीज में बहुत active था स्पोर्ट से लेकर academics Sam हर field में excel करता था पर इन सब के चलते Sam के अंदर काफी घमंड आ गया था वो अपने आपको अपने classmate से उपर मानता था और कम स्कोर करने वाले बच्चों को बुली भी करता था उसकी complaints काफी बार की गई पर क्यूंकि वो एक पढ़ने वाला bright student था उसे सभी प्यार से समझाय करते थे पर Sam किसी की बात नहीं सुनता था उस साल सैम ने फिर से class में टॉप किया था और उसका घमंड उचाहियां चू रहा था उसने Christmas के लिए सैंटा से अपने favorite action figure की भी मांग की थी Christmas Eve के दिन सैम के मन में एक idea आया वो सैंटा को अपनी आँखों से देखना चाहता था उसने decide कि वो रात बारा बजने के बाद जब सब सो जाएंगे तो वो Christmas tree के पास एक जगा चुप कर सैंटा को आते हुए देखेगा करीबन रात के साड़े बारा बज रहे थे सैम के घर में सब सो चुके थे सैम दबे पाउं अपने कमरे से भार आया और किचिन के एक नीचे के कैबिनेट में छुप कर बैठ गया उस कैबिनेट के दरवाजे की दरार से Christmas tree बिल्कुल क्लियर दिख रहा था सैम वहां बैठ कर सैंटा का वेट ही कर रहा था कि तभी उसे कहीं से बेल्स बजने की आवाजे सुनाई दी यह वाज कहानी के हिसाब से सैंटा के reindeer स्ले यानि सैंटा की वहीकल की होनी चाहिए थी सैम बहुत excited हो गया उसे यकीन हो गया था कि उसे उस रात सैंटा को देखने का मौका मिलेगा तभी सैम को चिमनी से किसी के नीचे आने की आवाज आई सैम चिमनी पर अपनी नज़र टिकाए बैठा ही था कि उसने देखा कि चिमनी से नीचे किसी के पैर आ रहे हैं पर वो पैर किसी इंसान की नहीं बल्कि किसी जानवर के जैसे लग रहे थे सैम को कुछ समझ नहीं आ रहा था कि इतने में उस चिमनी से एक बेहद ही धरावना सा क्रीचर बहार निकला उसके सर पर दो सींग थे और उसका मूँ एक राक्षस जैसा था वो तेज सांसे ले रहा था और उसके हाथ में आक सुलक्ती हुई लकड़ी की एक रौट थी उसे देखते ही सैम की चीख निकल गई और उस राक्षस ने सैम को कैबिनेट के अंदर बैठे देख लिया वो सैम की तरफ दोड़ने लगा कि तभी सैम उस कैबिनेट से निकल कर अपने कमरे की तरफ भागा वो जीख रहा था और उसकी जीखें कोई सोनी ही नहीं पा रहा था वो क्रीचर किसी मॉंस्टर के जैसा लग रहा था और वो उसका पीछा करते करते लिविंग रूम की चट पर चड़ेया सैम का दिल उसके शरीर से बाहर आकर धड़क रहा था देखते ही देखते उस मॉंस्टर ने सैम को पकड़ लिया और उसे जमीन पर लिटा दिया उस मॉंस्टर ने सैम के हाथ पर वो गरम रॉड लगा दी और उस गरम रॉड के लगते ही सैम को दोरे पढ़ने लगे दोस्तो इस हफते तक क्राइम शो में हम लेकर आए हैं दड़न की स्कैम क्राइम की एक ऐसी कहानी जो आपका दिल धहला देगी हरपाल सिंग उसकी बीवी और बेटी तीनों को अमेरिका के ऐसे सपनी की लालज में भसाया गया कि वो चहा कर भी उस जाल से कभी बाहर नहीं निकल सके जानने के लिए एंड स्क्रीन या पिंट कॉमेंट की लिंक पर क्लिक करिए और देखिए हमारी नए स्टोरी डंकी स्कैम ऐसा लग रहा था कि सैम किसी ट्रांस में चला गया है और उसकी आखें एकदम लाल पड़ गई थी सैम दर्द में चीक रहा था और उसे कोई नहीं सुन पा रहा था दीरे दीरे सैम की आखें बंद पड़ गई और वो जमीन पर नीचे गिर गया अगले दिन सैम उठा तो वो हॉस्पिटल में था उसके हाथ में एक पट्टी बंदी थी और उसके घर वाले उसके पास ही बैठे थे उन्होंने बताया कि सैम उन्हें सुभा लिविंग रूम में पड़ा हुआ मिला और उसके हाथ के पास एक जली हुई लकडी थी सबने ये माना कि सैम घर की फायर प्लेस में जलती लकडियों के साथ खेल रहा था जिसके चलते उसने अपना हाथ जला लिया सैम ने कई बार उस रात का सच बताने की कोशिश की सैम ने ये भी बताया कि जब उसे दौरे पढ़ रहे थे तो सैम को अलग-अलग चीज़े यादा रही थी जैसे उसे अपने घमन की चलते किये हुए सभी बुरे काम अपनी आँखों के सामने दिख रहे थे क्लास में बच्चों को बली करना, बत्तमीजी करना, कभी किसी के मदद ना करना उसने ये सब कई बार अपने परिवार वालों को बताया पर किसी ने भी उसकी बात नहीं मानी करीबन एक हफते बाद सैम हॉस्पिटल से डिस्चार्ज हो गया उस इंसिडेंट की बाद से उसे रात को नीद नहीं आती थी सैम ने इंटरनेट पर रिसर्च की तो जो रिजल्ट्स उसके सामने आए वो दिल धहला देने वाले थे जो मॉंस्टर उसे उस रात दिखा था, वो क्रैंपस था लेजंड्स के हिसाब से क्रैंपस सांटा क्लॉस की एक काली परचाई मानी जाती है जो उन सभी लोगों को डराती है, जो दूसरों को बहुत ज़ादा परिशान करते हैं सैम ने जब क्रैंपस की बारे में और पढ़ा, तो उसे सब कुछ समझा गया था और उसने उसी दिन से डिसाइड किया, कि वो अपने बहिविर्ज में चेंजिस लाएगा और एक अच्छा इंसान बनेगा, उसे लगा कि ये सब करके अब क्रैंपस दुबारा नहीं आएगा लेकिन फिर एक रात, वही मॉन्स्टर सैम को वापस दिखा और तब से सैम चेंज की नीद नहीं सोपाया है हरपाल सिंग, उसकी बीवी जस्प्रीत कौर और उसकी बेटी जैस्मिन तीनों मेकसिको की फ्लाइट पकड़ने के लिए एरपोर्ट पर खड़े थे उन्हीं किसी बात का डर सताय जा रहा था जैसे जैसे वो सिक्योरिटी चेक के करीब जा रहे थे उनकी दिलों की धड़कने बढ़ती ही जा रही थी मगर ऐसा क्या था जो उन्हें इतना डरा रहा था